दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मंगलवार के दिन ऐसे कौन-कौन से खास प्रयोग होते हैं जिनको करने से तुरंत ही कर्ज समाप्ति के योग बन जाते हैं। बहुत सारे लोग अपने जीवन में इसीलिए परेशान रहते हैं क्योंकि उनके जीवन में कर्ज की समस्याएं होती हैं और जिस भी व्यक्ति के जीवन में एक बार कर्ज की समस्याएं हो जाएं तो ऐसे व्यक्ति को टेंशन, डिप्रेशन घेर ही लेता है और जब ये समस्याएं हो जाती हैं तो उसे और भी ज़्यादा जीवन में समस्याओं का, परेशानियों का सामना करना ही पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन-कौन सी विधि के अनुसार अगर सही से प्रयोग कर लिया जाए तो कर्ज समाप्ति भी तुरंत ही हो जाती है। तो दोस्तों, जल्दी से वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय hanuman जरूर लिख दें, जिससे भगवान hanuman की कृपा आप पर हमेशा बनी रहे, क्योंकि भगवान hanuman ही मंगल ग्रह के स्वामी होते हैं और मंगल ग्रह का ही सीधा संबंध कर्ज से होता है। यानी कि जिस भी व्यक्ति का मंगल ग्रह कमजोर होता है, दुष्प्रभाव देता है, तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में कर्ज की समस्याएं सबसे ज्यादा होती ही चली जाती हैं। यानी कि अगर मंगल ग्रह आपका कमजोर है तो सब कुछ होते होते भी कर्ज में फंसने की पूरे पूरे योग बन जाते हैं। और यही कारण होता है कि जिस भी व्यक्ति का मंगल ग्रह खराब हो तो ऐसा व्यक्ति निश्चित ही किसी न किसी वजह से कर्ज में फंस ही जाता है। तो दोस्तों, जो ये प्रयोग है, अगर आप इस प्रयोग को करते हैं तो इससे मंगल ग्रह के सभी दुष्प्रभाव तुरंत ही समाप्त होते हैं और न केवल दुष्प्रभाव समाप्त होते हैं बल्कि अगर आपके जीवन में कर्ज की समस्याएं चल रही हैं तो वो सब भी समाप्त हो जाती हैं। भगवान hanuman की खास और विशेष कृपा प्राप्ति हेतु यह प्रयोग किया जाता है। इस प्रयोग को करने के लिए केवल मंगलवार के दिन से आपको शुरू करना है और लगातार ग्यारह दिन तक इस प्रयोग को करना है। इसमें आपको केवल इतना करना है कि मंगलवार के दिन एक नींबू को ले लेना है और अगले ग्यारह दिन तक यही विधि करनी है। तो आपको एक नींबू लेने के बाद उसमें चार लौंग गाड़ देनी है और जब आप लौंग को गाड़ेंगे तो आपको मन ही मन भगवान hanuman से कर्ज की समस्या से मुक्ति हेतु प्रार्थना करनी है। और यह प्रयोग केवल मंगलवार की रात पर ही करना है, यानी कि जब आप सोने जाते हैं तो एक नींबू को लेकर उसमें चार लौंग गाड़ दें और कर्ज की समस्या से छुटकारे हेतु भगवान hanuman से प्रार्थना करके इस नींबू को अपने माथे पर फिरा लें। इस बात का ध्यान रखें कि ग्यारह बार ही आपको इस नींबू को अपने माथे पर फेरना है और उसके बाद इसे अपने बिस्तर पर तकिए के नीचे रख लेना है। बहुत सारे लोग नहीं जानते हैं, लेकिन आपको बता दें कि ग्रहों का सीधा प्रभाव रात को जब व्यक्ति सो जाता है तो उसके सीधा सबकॉन्शियस माइंड से ही पड़ता है। और जब लगातार आप इस प्रयोग को करेंगे तो इससे मंगल ग्रह के दुष्प्रभाव समाप्त होकर अच्छे प्रभाव शुरू हो जाते हैं और इसी से भगवान hanuman की खास और विशेष कृपा प्राप्ति होती है। तो दोस्तों, आपको इस नींबू को अपने तकिए के नीचे रख लेना है और अपने बेड पर ही बैठे-बैठे एक बार hanuman चालीसा को पढ़कर सो जाना है और अगले दिन जाकर भगवान hanuman के मंदिर में चरणों में इस नींबू को समर्पित करके आप फिर कुछ भी कार्य कर सकते हैं। लगातार ग्यारह दिन तक जो कोई भी व्यक्ति इस प्रयोग को करता है उसका निश्चित ही कर्ज समाप्त होता है और पूरे पूरे योग बन जाते हैं, यानी कि अचानक से उसे कहीं ना कहीं से धन प्राप्ति निश्चित ही होती है। इस प्रयोग को वो लोग भी कर सकते हैं जिनको नौकरी प्राप्त नहीं होती है या फिर जिनके जीवन में दुर्घटनाएं हमेशा ही होती रहती हैं, मन हमेशा ही गलत और बुरे विचार सोचता रहता है, तब भी आप इस प्रयोग को करके लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि यह भगवान hanuman का प्रयोग है। तो जीवन में अगर किसी संकट में आप फंसे हुए हैं तब भी इस प्रयोग को करके आप लाभ उठा सकते हैं, क्योंकि कर्ज की समस्या सबसे बड़ी समस्या मानी जाती है, तो उसी समस्या में खासकर यह प्रयोग किया जाता है। अगर आप इस प्रयोग में कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं और अगर आपकी कोई और समस्या है तो वो भी कमेंट में लिख सकते हैं, जिससे आने वाले वीडियोस में आपकी समस्या के ऊपर बताया जाएगा। इस खास जानकारी को अन्य लोगों के साथ भी जरूर शेयर कर दें, जिससे सभी लोग इस जानकारी का लाभ उठा सकें। धन्यवाद।